Hello dear students, welcome to any time Padhai academy. कैसे हो guys? I hope all of you are doing really well और आप सबकी तैयारियां बहुत अच्छी चल रही होंगी। सो गाइज, सबसे पहले I am really sorry कि मैं काफ़ी दिनों से कोई नया वीडियो नहीं ला पाया। Guys, I was very busy and now this video will be very very crucial for you, जिससे आपकी jee mains (April) की परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार तरीके से बूस्ट होने वाली है गाइज। तो लगभग 40 डेज मान लेते हैं, we have 40 days for JEE Mains (April) attempt. और आप में से वो स्टूडेंट जिनके जो अभी ट्वेल्थ क्लास में हैं उनके बोर्ड एग्जाम्स भी बिल्कुल आ चुके हैं। तो इस समय पे किस तरीके से हमें तैयारी करनी चाहिए, किन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए, वही सारी बातें आज हम करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस देखिए, सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, जिन स्टूडेंट का jee mains का जनवरी अटेम्प्ट जो है वो अच्छा जा चुका है, अगर वो एक्सट्रीमली अमेजिंग जा चुका है then it is good, otherwise आप उसको you know lightly नहीं ले सकते, आपके जो भी परसेंटाइल आई है। क्योंकि अगर आपकी आपने लाइटली लिया और मान लीजिए हज़ारों बच्चों ने जिनका भी अच्छा गया था उन सभी ने लाइटली ले लिया, तो जो भी नए स्टूडेंट्स आएंगे, the new students will get the better percentile, और अगर उनका परसेंटाइल बेटर आएगा तो आप, आपका परफॉर्मेंस अच्छा होने के बावजूद आपकी रैंक पीछे आ जाएगी। तो पहली चीज़ ये है सबसे इंपॉर्टेंट कि jee mains (April) attempt को आपको लाइटली बिल्कुल भी नहीं लेना है, नहीं तो आपका काफ़ी नुकसान हो सकता है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें और जो मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात ये है, you have to balance the board exam preparation with the JEE. देखिए, जेईई के साथ साथ बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन, और जब आप बोर्ड्स के पेपर दे रहे हैं तो भी आपको उस समय ध्यान रखना पड़ेगा, जेईई की प्रिपरेशंस बिल्कुल भी आपकी हैम्पर नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है, देखिए होता क्या है, बीच में बोर्ड के एग्जाम्स में कई बार 5 दिन की छुट्टियां होती है, कई बार 6 दिन की छुट्टियां होती हैं, कई बार तो हद मच जाती है, 8-8 दिन की छुट्टियां भी होती है। इतनी छुट्टियों में ऑब्वियसली आप अपनी प्रिपरेशन को बैलेंस आउट रखेंगे, आप जेईई की प्रिपरेशन भी साथ साथ करेंगे और बोर्ड की प्रिपरेशन भी साथ साथ करेंगे। अब आप खुद ही सोचिए, जब बोर्ड एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मैथमेटिक्स के अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो जेईई की प्रिपरेशन तो साथ साथ हो ही रही है, तो बोर्ड को, बोर्ड एग्जाम को आपको हिंड्रेंस की तरह नहीं लेना है। ओके गाइस, तो बोर्ड प्रिपरेशंस के साथ साथ जेईई की प्रिपरेशंस बहुत ही शानदार तरीके से रेगुलरली आपको करनी है। बस जस्ट एग्जाम से एक दिन पहले की बात अलग है, लेकिन उससे पहले आपको तैयारी जेईई की भी साथ साथ रखनी चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्रैक्टिस टेस्ट पेपर, भाई इस समय पे भी बीच बीच में जब मौका मिले आपको पूरे you know practice सबसे इंपॉर्टेंट होती है, which makes a man perfect. तो जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी ही चीज़ें आपको एग्जाम में याद रहेगी। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, सिर्फ बुक्स की रीडिंग से बात नहीं बनने वाली, तो प्रैक्टिसिंग मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस, जिसके लिए सबसे अच्छा सोर्स होता है previous year questions, and full full test देने भी बहुत ज़रूरी है। फुल टेस्ट देने में स्पेशली जो लेटेस्ट 8 पेपर्स हुए हैं उसमें आपने एक सेशन दिया है, लेकिन बाकी सेशंस के पेपर भी आपको देने चाहिए। तो जितने भी वीक्स आपके पास बचे हुए, अगर हर वीक आप एक या दो पेपर दोगे तब जाके वो पेपर कंप्लीट हो पाएंगे। तो वो पेपर्स इस समय बेस्ट है देने के लिए। बाकी आप एटीपी की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसके भी आप टेस्ट पेपर दे सकते हैं। अब ये 8 पेपर्स आपको कहाँ मिलेंगे गर्ल्स एंड बॉयज, इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्म करता हूं। जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हैं, एटीपी गुरु जो एटीपी का लर्निंग प्लेटफॉर्म है, learning and testing platform for JEE and NEET, ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है and our app is available on app store as well as Google Play. So guys, आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, आप वेबसाइट पे भी डायरेक्टली कर जा सकते हैं। बाकी ऐप पे थोड़ा सा ईजिली एक्सेसिबल होता है, वहां पे ये फ्री टेस्ट आपको मिलने वाले हैं। You don't have to pay anything at all, ये मैंने पहले भी आपको बता दिया था। तो वहां पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स जो है, खासकर पुराने पेपर्स जो है, लाइक इस सेशन में जो हुए हैं जनवरी अटेम्प्ट में, वो भी आपको मिलेंगे। उसके अलावा जो 17 में, 16 में, वो पेपर्स भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो गाइज, एटीपी गुरु का जो डाउनलोड लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है। So download the app right now to access those papers. And guys, वो मिलेंगे आपको कहाँ? वहां पे आप टेस्ट में जाएंगे, होम स्क्रीन में जहां पे ये टेस्ट वाला बटन है आप वहां पे जाएंगे और वहां पे जो सैंपल सेक्शन है उस सैंपल सेक्शन के अंदर आपको फ्री टेस्ट मिलेंगे। गाइज, अगली इंपॉर्टेंट बात यह है, अगेन जैसे कि आपने देखा था एनसीईआरटी की वेटेज के बारे में मैं दोबारा से बात करूंगा। It has very high weightage specially in chemistry. तो थ्योरी भी आपको इसमें बढ़िया से करनी है, बढ़िया से थ्योरी करने में आपकी जो बोर्ड की प्रिपरेशन है वो हेल्प करेगी, और उसके अलावा जो एनसीईआरटी के पीछे पीछे जो क्वेश्चन दिए हैं वो भी काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर जो है उसके भी कई सारे क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं गाइज। तो ये काफ़ी अच्छा सोर्स है इस समय, क्योंकि टाइम लिमिटेड है और अच्छे सोर्स से आपको तैयारी करनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। उसके अलावा आप में से कई स्टूडेंट्स को जैसे लाइव कोर्सेज चाहिए होते हैं, ठीक है ना, यानी अगर आपके कई कंसेप्ट्स ही आपको नहीं आते तो आप प्रैक्टिस किस तरीके से करेंगे, तो उसमें आपको एटीपी के जो लाइव कोर्सेज हैं वो काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। ओके गाइस, एटीपी के जो लाइव कोर्सेज हैं वो कहाँ पे अवेलेबल हैं, जैसे कि आपको पता होगा they are available on Unacademy platform. ATP के लाइव कोर्सेज अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है गर्ल्स एंड बॉयज, इसको अनअकैडमी प्लस बोलते हैं। एंड अगर आप इंटरेस्टेड हैं, ये उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए जिनको इसकी रिक्वायरमेंट है, नहीं तो आप फ्री वीडियोस एटीपी गुरु पे देख सकते हैं, तो कोई भी आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन if you are you know willing to you know get the live courses and the real personalise courses, तो ऐसे केस में you can join the live courses. And वहां पे आपको इस तरह का स्क्रीन दिखाई देगा और वहां पे you can click on get subscription और वहां पे you can use this code ATP academy. आप इस कोड का यूज कर सकते हैं, to get the ten percent discount. Okay guys, तो क्लियरली ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, they are the paid courses and clearly मैंने बता दिया है ये उन, उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है जिनको इन कोर्सेज की नीड है और पर्सनल अटेंशन जिनको चाहिए। वहां पे हम खुद पढ़ाते हैं और खुद पर्सनली डाउट्स बताते हैं। Last but not the least, सबसे इंपॉर्टेंट इस समय गर्ल्स एंड बॉयज है हाई मोटिवेशन, हाई जोश सबसे इंपॉर्टेंट है, पॉजिटिव एटीट्यूड बहुत इंपॉर्टेंट है और फोकस्ड अप्रोच। आपकी सारी एनर्जी इस समय आपके लक्ष्य के लिए पूरी तरह से लग जानी चाहिए, ठीक है। सुबह सुबह सही टाइम पे स्टार्ट करो, हेल्थ का पूरा ध्यान रखो, एडिक्वेट न्यूट्रिशन लो, यानी इस समय ऐसी कोई भी चीज ना करो जो आपको अच्छी ना लगती हो। Focus on the right things at the right time. This timing is very very important, क्योंकि सुबह से अगर आपने काम बढ़िया से शुरू कर दिया तो सारा दिन आपका बहुत शानदार जाएगा। हेल्थ का ध्यान भी बहुत अच्छे से रखें और सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड ना करें। अपने टाइम को जो आप यूट्यूब पे वीडियोस भी देखते हैं वो अननेसेसरी वीडियोस ना देखें, जो काम के वीडियोस हैं वही देखें, सेलेक्टिव वीडियोस देखें। याद रखिए सिर्फ वीडियोस देखने से सिलेक्शन नहीं होगा, सिलेक्शन होगा किस चीज़ से, टेस्ट पेपर देने से, उसके अलावा बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने से और काफ़ी फोकस्ड स्टडी करने से, यानी सिटिंग्स आपकी अच्छी नहीं चाहिए। अगर आप एक बार में एक घंटे टिक के बैठ के पढ़ नहीं पाओगे तो कैसे काम चलेगा, तो कम से कम आपकी सिटिंग एक सिटिंग एक घंटे की जरूर होनी चाहिए। Okay guys, so let me conclude this particular video by saying that कि you have to balance the board preparations with the JEE, practice the previous year papers as well, you can use ATP Guru for that. उसके अलावा एनसीईआरटी पे आपको बढ़िया से फोकस करना है, हाई मोटिवेशन मेंटेन रखना है, पॉजिटिव एटीट्यूड मेंटेन रखना है और एटीपी के लाइव कोर्सेज अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पे आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। Okay guys, bye bye, take care and all the best.